लेकर आकर जिसने भ्रष्टाचार के खिलाफ आंदोलन छेड़ा था, जिसने ये कहा था we will fight against corruption, India against corruption, और पूरे भारतवर्ष में आपने ये प्रतिज्ञा ली थी कि हम भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ेंगे। आप सोचिए कितनी बड़ी नौटंकी पार्टी है कि जो लोग तथाकथित रूप से भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ने आए थे, आज वही सबसे कट्टर बेईमान पार्टी बनके उभरी है पूरे भारतवर्ष की। आज वही लोग भ्रष्टाचार के केंद्र बिंदु में स्थापित है। और तो और ये केवल भारतीय जनता पार्टी नहीं कह रही, अन्ना हजारे जी, इनके प्रणेता जिनको लेकर ये पार्टी शुरू हुई थी, उन्होंने भी चिट्ठी लिख करके अरविंद केजरीवाल और MANISH SISODIA से कुछ सवालों के जवाब मांगे थे। आज तक अरविंद केजरीवाल जी ने उन प्रश्नों का जवाब नहीं दिया है। स्टिंग ऑपरेशन हुआ था, यहां मीडिया के बंधु मौजूद हैं। भारतीय जनता पार्टी ने इसी मंच से तीन तीन चार चार स्टिंग ऑपरेशन जो पब्लिक डोमेन में थे उसे हमने जारी किया। स्टिंग ऑपरेशन में जो मोटा माल देने वाले लोग थे उन्होंने स्पष्ट रूप से वो तकनीक भी बताया जिस तकनीक के माध्यम से अरविंद केजरीवाल और MANISH SISODIA जी को करोड़ों करोड़ रुपए पहुंचाए गए थे दारू के ठेके के एवज में। जब यह सवाल आपने MANISH SISODIA जी से प्रेस कॉन्फ्रेंस में पूछा तो बीच प्रेस कॉन्फ्रेंस को छोड़ करके MANISH SISODIA बिना जवाब दिए वो चले गए। क्यों चले गए मनीष जी? आपके पास अगर जवाब होता तो आप छोड़ देते, आप जवाब देते, मगर आपने स्टिंग ऑपरेशन का भी जवाब नहीं दिया। कारण क्योंकि आपको भी पता है करप्शन और भ्रष्टाचार तो आपने किया है। आश्चर्य का विषय है, सत्येंद्र जैन के लिए अरविंद केजरीवाल कह रहे थे इनको भारत रत्न मिलना चाहिए, और दो दिन से अरविंद केजरीवाल कह रहे हैं ये MANISH SISODIA तो भगत सिंह है। मैं आज देश से अपील करता हूं, दारू के ठेकों से पैसा मारने वाला, दारू के ठेकों को बांटते समय भ्रष्टाचार करने वाला, उसकी कंपैरिजन आप महामहिम भगत सिंह से करेंगे, देश पे शहीद होने वाले भगत सिंह से करेंगे, और ये देश सुनता रहेगा। आप लोग विचार करिए, आप सोचिए किस व्यक्ति की कंपैरिजन किस व्यक्ति के साथ किया जा रहा है। Bhagat Singh is an institution, Bhagat Singh represent sacrifice, Bhagat Singh Hindustan का स्वाभिमान है, और MANISH SISODIA और अरविंद केजरीवाल भ्रष्टाचार के प्रतीक हैं। और भ्रष्टाचार के प्रतीक MANISH SISODIA को जिन लोगों ने स्वाभिमान के प्रतीक भगत सिंह के साथ कंपैरिजन किया है, तुलना की है, ये धृष्टता है, ये उचित नहीं है, माफी मांगनी चाहिए।